नमस्कार दोस्तों, aaosikhen channel में आपका स्वागत है। आज मैं सिंगल कलर का एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे बिगनर्स भी आराम से बना सकते हैं। इसे आप Ladies sweater में, gents sweater में, बच्चों के sweater में, किसी भी project में आप इसे बनाएं, ये सब में बहुत ही अच्छा लगेगा। और इसे बनाने के लिए आठ के मल्टीपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्ट्रा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। तो राइट साइड से मैंने बॉर्डर बना लिया है और अब हम रॉन्ग साइड में हैं। तो इस तरफ हम सभी फंदे उल्टे बनाएंगे। यदि हमें फंदे बढ़ाने हैं तो इस साइड से हम फंदे बढ़ा सकते हैं। तो रॉन्ग साइड से हम सभी फंदे उल्टे बना लेंगे। ये डिज़ाइन आठ के मल्टीपल फंदे में है और दो फंदा हम इसमें ऐड कर लेंगे, यानी हम आठ आठ फंदे ऐसे करके गिने तो लास्ट में दो फंदा बचना चाहिए। तो ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे या स्लिप कर लेंगे, फिर उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन। अब उन दूसरी ओर करेंगे और चौथे फंदे को हम एक लाइन नीचे से, हम नॉर्मली जो फंदा सिलाई में है यहाँ से बुनते हैं, लेकिन इसमें हम एक लाइन नीचे, ये जो छेद दिख रहा है इसमें हम ऐसे सिलाई डालेंगे और सीधा बना लेंगे। एक लाइन नीचे से हमने सीधा बना लिया। फिर दूसरा फंदा भी हम सीधा बुनेंगे, लेकिन एक लाइन नीचे से। दो फंदे हमने एक एक लाइन नीचे से सीधा बुना है। अब उन अपनी ओर करेंगे और छह फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः। अब उन दूसरी ओर करेंगे और फिर हमें दो फंदे सीधे बुनने हैं, लेकिन एक लाइन नीचे से। अब देखिए, हम यहाँ सिलाई ना डाल के बल्कि ये जो छेद दिखाई दे रहा है इसमें सिलाई डालेंगे और एक फंदा सीधा बना लेंगे। नेक्स्ट फंदा भी हम देखिए यहाँ सिलाई ना डाल के बल्कि एक लाइन नीचे देखिए ये जो छेद दिखाई दे रहा है इसमें हम सिलाई डालेंगे और एक फंदा सीधा बना लेंगे। तो दो फंदे हमने सीधे बना लिए। अब हम अपनी ओर करेंगे और छः फंदा उल्टा, एक दो तीन चार पाँच छः, फिर उन दूसरी ओर करेंगे। अगले दो फंदे हमें सीधे बुनने हैं, लेकिन सिलाई वाले फंदे में न डालकर एक लाइन नीचे सिलाई डालेंगे और सीधा फंदा बनाएंगे। अब हम इसे खोलें छोड़ देंगे। नेक्स्ट देखिए हम यहाँ न डाल के बल्कि एक लाइन नीचे सिलाई डालेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे। तो हम छः फंदा उल्टा बुन रहे हैं और दो फंदा सीधा, और सीधा फंदा एक लाइन नीचे से तब सीधा बुन रहे हैं। छः फंदा उल्टा हो गया। अब दो फंदा सीधा, लेकिन एक लाइन नीचे से तब सीधा, फिर छः फंदा उल्टा। तो इन्हीं आठों फंदों को हमें दोहराना है। छः फंदा उल्टा बुनना है और दो फंदा सीधा बुनना है, लेकिन एक लाइन नीचे से सीधा। अब देखिए शुरुआत में भी हमने पहला फंदा स्लिप किया, फिर तीन फंदा उल्टा बुना, और लास्ट में भी देखिए तीन फंदा उल्टा आएगा और लास्ट फंदा सीधा, लास्ट फंदा आया जिस चीज़ से है इसे हम सीधा बुन लेंगे और रॉन्ग साइड से हम सभी फंदे उल्टे बना लेंगे। अब ये हमारा तीसरा लाइन है। तो पहला फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर करेंगे, दो फंदा सीधा बुनना है, लेकिन एक लाइन नीचे से, यानी जो सिलाई में फंदा है इसमें न डाल के उसके नीचे वाले लाइन में हम सिलाई डालेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर अगला फंदा भी एक लाइन नीचे से सीधा, उन अपनी ओर करेंगे, छः फंदा उल्टा, तो इन्हीं आठ फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। दो फंदा सीधा बुनना है, लेकिन एक लाइन नीचे से सीधा और उन अपनी ओर करना है और छह फंदा उल्टा। उन दूसरी ओर करना है, दो फंदा सीधा, उन अपनी ओर करना है और छह फंदा उल्टा। उन दूसरी ओर करना है, दो फंदा सीधा लेकिन एक लाइन नीचे से सीधा। उन अपनी ओर करना है, छह फंदा उल्टा। उन दूसरी ओर करना है, दो फंदा सीधा, उन अपनी ओर करना है और लास्ट में चार फंदे बचे हैं तो तीन फंदा उल्टा और एक फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुन लेंगे और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। फिफ्थ रो और फ्रंट साइड, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, नेक्स्ट फंदा एक लाइन नीचे से सिलाई डाल के और सीधा, फिर उन दूसरी ओर करेंगे, अपनी ओर करेंगे और छह फंदा उल्टा, एक दो तीन चार पाँच छः, उन दूसरी ओर करेंगे और दो फंदा सीधा लेकिन एक लाइन नीचे से सीधा। उन अपनी ओर छः फंदा उल्टा, एक दो तीन चार पाँच छः, उन दूसरी ओर दो फंदा सीधा लेकिन एक लाइन नीचे से सीधा। उन अपनी ओर छः फंदा उल्टा, एक दो तीन चार पाँच छः, उन दूसरी ओर। अब दो फंदा सीधा है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, ये जो है दो फंदा जो सीधा हम इस लाइन में बुन रहे हैं वो छः फंदा उल्टा का तीसरा और चौथा फंदा है, यानी छः फंदा सीधा का बीच के दो फंदे। तो इसे हम एक लाइन नीचे से सिलाई डाल के तब सीधा बनाएंगे। और देखिए ये जो दो फंदा हमने सीधा बुना था, तो ये दो फंदे और इस दो फंदा दो दो फंदे दोनों तरफ से ले लेंगे, तो ये हो जाएंगे छः फंदे। तो इन छः फंदों को पांचवी लाइन में हम उल्टा बुनेंगे। देखिए छः फंदों में से दो फंदा हमारा उल्टा हो गया है, इस साइड में आ गया। अब बीच के ये दो फंदे हैं जिन्हें हम सीधा बुनेंगे, लेकिन एक लाइन नीचे से सीधा उन अपनी ओर। और अब देखिए छह फंदा हमें उल्टा बुनना है, तो ये दो फंदे सीधे फंदे के दो फंदे पहले वाले और सीधे फंदे के दो फंदे बाद वाले, ये छह फंदे हमारे उल्टे हो जाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। उन दूसरी ओर एक फंदा एक लाइन नीचे से सीधा और लास्ट फंदा एज स्टिच है जिसे हम सीधा बुनेंगे और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। सातवां लाइन और सामने से, तो सातवें लाइन में हम पांचवें लाइन को ही दोहराएंगे, उन अपनी ओर करेंगे, तीन फंदा सॉरी छः फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर करेंगे, दो फंदा सीधा, लेकिन एक लाइन नीचे से सिलाई डालेंगे तब सीधा, उन अपनी ओर करेंगे, छः फंदा उल्टा। तो इन्हीं आठ फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। उन दूसरी ओर करना है, दो फंदा सीधा, लेकिन एक लाइन नीचे से सीधा, उन अपनी ओर करना है, छः फंदा उल्टा।
उन दूसरी ओर दो फंदा सीधा, उन अपनी ओर छः फंदा उल्टा। तो इन्हीं दो फंदों को हम पूरी लाइन में दोहराएंगे और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं आठों लाइनों को दोहराते रहने से एक खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। आशा है आपको अच्छा लगा होगा। तो कृपया यदि आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, डिज़ाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो देख, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।